हेलो। सो आज का जो हमारा टॉपिक है जो कि हम नेटवर्क पेनिट्रेशन टेस्टिंग में करेंगे कि किस तरह से हम हिडन डायरेक्टरी को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हिडन डायरेक्टरी को फाइंड आउट करने के लिए जो आज हम टूल यूज़ करेंगे वो टूल है आपका डर्प। ओके, डर्प बेसिकली एक वेब स्कैनिंग टूल है जो कि आपकी वेबसाइट से हिडन डायरेक्टरी को फाइंड आउट करने के लिए यूज़ करा जाता है। ओके, इस टूल की हेल्प से बेसिकली आप हिडन डायरेक्टरी निकाल सकते हो। अब किस लिए हमें नीड होती है डर्प टूल की, क्यों हमें हिडन डायरेक्टरी चाहिए होती है? ओके, बेसिकली क्या होता है कि जब आप किसी भी मशीन पे पेनिट्रेशन टेस्टिंग कर रहे होते हो, ठीक है, मशीन की इंफॉर्मेशन निकाल रहे होते हो, देन आपको क्या है कि वो डायरेक्टरी की भी नीड पड़ती है जो कि नॉर्मल एक यूजर आपको देख नहीं सकता, नॉर्मल यूजर उसे यूज नहीं कर सकता। तो उस डायरेक्टरी को हम डर्प टूल से फाइंड आउट करते हैं कि आपकी क्या है कि हिडन डायरेक्टरी फाइंड आउट हो जाए, और उस हिडन डायरेक्टरी का यूज करके हमें एक्सेस गेन करने में हेल्प मिलती है। ओके, तो बेसिकली जो आज हम क्या कहते हैं आ, मशीन सॉल्व करेंगे वो आपकी मेटास्प्लॉइटेबल टू मशीन है, जिस पे हम फाइंड आउट करेंगे कि हिडन डायरेक्टरी कैसे फाइंड आउट हम कर सकते हैं। तो मैं अपनी स्क्रीन शेयर, तो सबसे पहले हम अपने देख लेते हैं हमारी जो काली मशीन है वो भी रनिंग है एंड दूसरी हमारी मेटास्प्लॉइटेबल मशीन है। ये दोनों मशीन हमारी क्या है, रनिंग है। तो अब हम क्या करेंगे, मेटास्प्लॉइटेबल मशीन पे जाते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से पोर्ट बेसिकली आपकी मेटास्प्लॉइटेबल मशीन ओपन हो रही है। तो अब इसमें फाइंड आउट करते हैं कि इसमें हिडन डायरेक्टरी, इस मशीन की हम हिडन डायरेक्टरी किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं with the help of dirb tool. Okay okay तो इसका हम यूजर नेम पासवर्ड लॉगिन कर लेते हैं। तो इसका यूजर नेम है एम एस एफ एडमिन और पासवर्ड भी M S F admin. Okay, then इसका इसकी आईपी चेक लेते हैं, I F config. तो इसकी आईपी है one ninety two dot one sixty eight dot one dot two fifty three. Okay, इतना पता चलने के बाद अब हम क्या करेंगे, अपनी काली मशीन पे जाएंगे और सबसे पहले पिंग करेंगे कि हमारी मशीन कनेक्ट है।
ओके, तो आप हमारी मशीन कनेक्ट है। अब इसके बाद जैसे हम जाते हैं ब्राउज़र पे और इस आईपी को ओपन करते हैं। 192.168.253 ओके तो ये क्या है, आपकी मशीन ऑन हो गई है। ओके तो अब हमारा जो काम है वो क्या है कि हम किस तरह से इसमें क्या कर सकते हैं, हिडन डायरेक्टरी को निकाल सकते हैं। ओके तो हिडन डायरेक्टरी को निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके यूआरएल कॉपी कर लेंगे। यूआरएल कॉपी करने के बाद हम कौन सा यूज करेंगे, डर्ब हाइफन एच, कि किस तरह से हम डर्ब टूल को यूज कर सकते हैं। ओके तो बेसिकली से तो किस तरह से हम इसे यूज कर सकते हैं उसके बारे में हम देख लेते हैं। D I R B dirb, D I R B dirb. Okay तो ये आपको बेसिकली इसकी हेल्प मेन्यू खुल गया कि किस तरह से आप इस टूल का यूज कर सकते हो। ओके तो बेसिकली आप इसका यूज कर सकते हो डर्ब, देन उसके बाद आप यूआरएल डाल सकते हो, उसके बाद वर्ड लिस्ट डालना है। तो वर्ड लिस्ट क्या होता है, आपका ऑप्शनल होता है, आप ऑप्शनल में वर्ड लिस्ट को रखते हो। तो इसलिए क्या है कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, किस तरह से हम डर्ब टूल को यूज करेंगे तो वो देखेंगे। ओके, आप वर्ड लिस्ट डालो ना डालो, इसमें आपके ऊपर कि आप कौन सी वर्ड लिस्ट यूज कर रहे हो, बाय डिफॉल्ट ये अपने आप वर्ड लिस्ट को ले लेता है। देन उसके बाद आपका hyphen N, N option basically use करा जाता है नेक्स्ट डायरेक्टरी को, हाइफन क्यू स्टॉप स्कैन को। बेसिकली जब आप स्कैन कर रहे हो और आपको लगता है कि आपका स्कैन स्टॉप करना चाहिए, देन आप हाई क्यू ऑप्शन यूज कर सकते हैं। और आर ऑप्शन यूज करा जाता है रिमेनिंग स्कैन स्टेटस, कि आपका स्कैन का स्टेटस क्या रह गया है। जब आप आर की को क्या करोगे, प्रेस करोगे, देन आपको उसका स्टेटस पता चल जाएगा। ओके, एंड आपको डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर बता रखे हैं कि ये किस लिए यूज होते हैं आपके डर्ब टूल में। ओके, ए बेसिकली आपका एजेंट स्ट्रिंग के लिए होता है, ठीक है, आपको स्पेसिफिक यूजर कस्टमर एजेंट बताने के लिए। हाइफन बी आपका पाथ के लिए होता है, आपको पाथ डिफाइन करने के लिए। हाइफन सी आपका कुकीज को सेट करने के लिए होता है कि आपकी ब्राउजर की कुकीज क्या है जिस पे आप अटैक परफॉर्म कर रहे हो। हाइफन ई आपका जो होता है पाथ ऑफ क्लाइंट सर्टिफिकेट, मतलब आप क्लाइंट के सर्टिफिकेट का पाथ बताना पड़ता है जहां पे आपका सर्टिफिकेट स्टोर है। देन हाइफन एफ आपका फाइन टर्निंग। तो ये आपके डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर होते हैं जिनका यूज करके हम क्या डर्प टूल को यूज करते हैं। ओके, तो अब जो सबसे पहले चीज है कि हम बाय डिफॉल्ट कि जो डर्प टूल है हम बिना कोई वर्ड लिस्ट दिए किस तरह से यूज कर सकते हैं, तो उसके बारे में तो सबसे पहले क्या है डर्प, देन उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, उस यूआरएल को पेस्ट करना पड़ेगा जो कि हम ले आ, क्या वहां से कॉपी करे थे। Then H T T P terminate column slash slash, okay, then hit enter. Okay, so by default basically क्या करेगा, ये आपकी स्कैनिंग स्टार्ट कर देगा, ये आपकी हर एक डायरेक्टरी को फाइंड आउट करेगा। अब देखिए इसमें जो आपका डर्प का वर्जन है 2.2 यूज हो रहा है। ओके, अब इसमें इसने बाय डिफॉल्ट जो वर्ड लिस्ट ली है वो कौन सी ली है, slash U S R slash share slash dirb slash word list slash common dot T X T. तो इस वाली वर्ड लिस्ट को इसने क्या करा है, बाय डिफॉल्ट काउंट करा है। अगर आपने किसी की वर्ड लिस्ट नहीं डिफाइन करी तो बाय डिफॉल्ट ये आपकी slash U S R slash share slash dirb slash word list slash common dot T X T file को काउंट करता है। ओके, अब इसने जो ये इंफॉर्मेशन निकाली है, ये आपकी जितनी भी हिडन डायरेक्टरी प्रेजेंट थी उन सारी डायरेक्टरी की इंफॉर्मेशन निकाली है। तो अब इन डायरेक्टरी का किस तरह से आप यूज कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल जैसे एक पेज है इंडेक्स डॉट पी एच पी, तो right click open on browser, okay, open on browser करने पे आपको लॉगिन पेज मिल जाएगा। ओके, फिर उसके बाद आपको क्या है, login dot P H, dirb login page, log out page and different different page यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। देन एक और फाइल मिली है आपको रोबोट डॉट टी एक्स टी। तो इस तरह से आपको हिडन हिडन डायरेक्टरी मिल जाएगी। तो आप में क्या है, डिसअलाउ मेथड स्लैश आपको डिसअलाउ मेथड कर रखा है। तो इस तरह से आपको कभी भी हिडन डायरेक्टरी फाइंड आउट करना होगा तो आप डर्प टूल का यूज कर सकते हैं, क्योंकि most of the time penetration testing में आपको बहुत बार हिडन डायरेक्टरी की नीड पड़ती है, क्योंकि हिडन डायरेक्टरी में हमारी बहुत यूजफुल इंफॉर्मेशन होती है। ये तो हो गया कि आपने बाय डिफॉल्ट जो वेबसाइट को रन करा आपको इंफॉर्मेशन मिल गई। बट क्या है, अब हमें क्या है, एक स्पेसिफिक पेज चाहिए कि इस वेबसाइट का सिर्फ हमें इतने ही स्पेसिफिक पेज चाहिए और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए। ठीक है, हमें क्या करना है, इनेमरेट करना है विद स्पेसिफिक एक्सटेंशन। हमें एक स्पेसिफिक एक्सटेंशन की ही आ, सिर्फ आ, फाइल चाहिए, बाकी जो फाइल है वो आपके आउटपुट में शो ना हो। तो डर्प फिर आपका यूआरएल, देन उसके बाद हाइफन कैपिटल एक्स और डॉट पी एच पी। अब हमें कौन से एक्सटेंशन की सिर्फ फाइल चाहिए? हमें पी एच पी एक्सटेंशन की ही सिर्फ फाइल चाहिए, उसके अलावा कोई भी फाइल नहीं चाहिए। देन हिट एंटर। अब इसको एंटर करने के बाद आपको जो भी इंफॉर्मेशन मिलेगी वो आपको पीएचपी से रिलेटेड ही मिलेगी कि आपकी जो पीएचपी में फाइल है उन सारी पीएचपी फाइल को ही सिर्फ ये आपको एक्सट्रैक्ट करके शो करके इंफॉर्मेशन देगा, उसके अलावा कोई और फाइल को शो नहीं करेगा। ओके, तो हम वेट करते हैं इसके रिजल्ट को कि आपको कौन-कौन से आउटपुट फैच करके देता है। तो ये देखिए आपको जितनी भी इंफॉर्मेशन दी है उसमें सारी की सारी फाइल आपकी पीएचपी की है। तो इस तरह से आप किसी भी एक स्पेसिफिक एक्सटेंशन को किसी फाइल से निकाल सकते हो कि आपको सिर्फ हिडन डायरेक्टरी, हिडन डायरेक्टरी चाहिए सिर्फ इस स्पेसिफिक एक्सटेंशन की, तो आप उस एक्सटेंशन की हिडन डायरेक्टरी फाइंड आउट कर सकते हो। ओके, अब उसके बाद करते हैं कि आपको क्या करना है, जैसे ये आउटपुट है, अब आपको क्या करना है, सेव करना है। तो आप किस तरह से इस आउटपुट को, क्योंकि आपको स्कैनिंग करते समय हर बार आपको ये एक डायरेक्टरी आपने ओपन करी तो उस पर वर्क कर रहे हो, फिर दूसरी डायरेक्टरी, तो आप अपने स्क्रीन पे ना रख के इसे एक आउटपुट में सेव करना चाहते हो, तो किस तरह से आउटपुट में सेव कर सकते हो, उसके लिए आपकी कमांड होती है डर्ब, देन उसमें हम यूज करते हैं hyphen capital O. Hyphen capital O basically आपका क्या होता है, आउटपुट सेव करने के लिए यूज करा जाता है। तो आपका होगा आउट, हम इसका नाम रखते हैं dirb output dot T X T, dirb output dot T X T, then hit enter. अब ये जो भी आपका आउटपुट होगा वो आपके डर्ब फोल्डर में जाके सेव हो जाएगा। ओके, तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, आउटपुट फॉर्मेट में भी अपनी फाइल को निकाल सकते हो कि आपको क्या रहेगा कि अगर एक जैसे यूआरएल पे आपने टेस्टिंग करी, आपको एक डायरेक्टरी मिल गई, उस पर आपने टेस्टिंग करी, देन आपको नेक्स्ट डायरेक्टरी जाना है, तो आप क्या कर सकते हो, जो आपकी आउटपुट फाइल है, ठीक है, जिसको हमने सेव करा है यहाँ पे बाय डिफॉल्ट, उसमें जाके आप देख सकते हो कि आपकी कौन कौन सी डायरेक्टरी है। तो हम चलते हैं अपने फोल्डर पे, क्या ये फाइल हमारे यहाँ पे स्टोर हुई है नहीं है। फर्स्टली आप यही कर सकते हैं एल एस, ओके, फिर cat D I R.
ओके, तो इस तरह से देखिए आपके आउटपुट क्या है, एक इस D I R D hyphen output dot T X T में आपका स्टोर हो गया है। तो इस तरह से क्या कर सकते हैं आप, फाइंड आउट कर सकते हैं कि आपका क्या है, कौन कौन सी इंफॉर्मेशन आप हर एक डायरेक्टरी को इजीली स्कैन कर सकते हो, उसकी इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो। उसके बाद क्या है आपका स्टेटस, कि आपको क्या करना है कि आपको status code, unnecessary status code को रिमूव करना है। ओके, कि किस तरह से आप इग्नोर कर सकते हो कि अननेसेसरी स्टेटस, क्योंकि बहुत बार ऐसा भी होता है कि आपको वो भी डायरेक्टरी मिल जाती है जिनकी आपको नीड नहीं होती, जिनका स्टेटस आपका डिफरेंट डिफरेंट होता है, या 404, 302, 3, तो इस तरह से क्या कर सकते हो आप, इग्नोर कर सकते हो उन स्टेटस के एलिमेंट को। ओके, अब किस तरह से हम उनको यूज कर सकते हैं तो देखते हैं। तो अब किस तरह से हम यूज कर सकते हैं, तो हम यूज करेंगे डर्ब। अब इसमें यहाँ से रिमूव करके यूज करेंगे कैपिटल एन एंड स्टेटस हमें 302, 302 बेसिकली आपका किस लिए यूज करा जाता है, रीडायरेक्शन करने के लिए। तो आपको जो भी रीडायरेक्शन का आ, क्या कहते हैं, आपकी जो भी डायरेक्टरी है उसे क्या कर देगा, रिमूव कर देगा, जिसके बाद आपको सिर्फ वही डायरेक्टरी मिलेंगी जो कि आपकी एक्चुअल में है, जो आपको पेज पे लेके जाएँगी, बाकी सारी डायरेक्टरी को क्या कर देगा, रिमूव कर देगा। तो हिट एंटर और बेसिकली चेक करते हैं कौन कौन से आउटपुट आपको देता है। तो ये आपको जो डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्टरी दे, ये अब वही डायरेक्टरी है जो कि आपको रीडायरेक्ट नहीं करेंगे, सिर्फ आपको पेज पे ले जाके, जैसे यहाँ पे एक क्या है, आपको एक कॉन्फ़िग फाइल मिल गई, यहाँ से आप कॉन्फ़िगरेशन फाइल को देख सकते हो। ओके, तो इस तरह से आपको डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्टरी मिल सकती है। Web icon read P H P dot in, okay, so this file attempt to overwrite the original php.ini file, so does not analyze always work. Okay, तो इस तरह से आपको डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्टरी मिल गई। इसमें जो आपका स्टेटस जीरो जीरो, थ्री जीरो टू था उसको रिमूव करके जो सारी फाइल थी वो आपके आउटपुट में शो हो गई। ओके, तो इस तरह से क्या कर सकते हो आप, फाइंड आउट कर सकते हो कि आपको किस कौन सी डायरेक्टरी चाहिए जिसका स्टेटस, अभी तो हमने 302 लिया था, आप अपने अकॉर्डिंग कोई सा भी स्टेटस को रिमूव कर सकते हो, आप 404 या फिर डिफरेंट डिफरेंट स्टेटस को रिमूव कर सकते हो। ओके, अब हम बात करते हैं speed delay. Speed delay basically किस तरह से आप किसी भी फाइल में मतलब कि कर सकते हो। अब ये होता क्या है स्पीड डिले। ओके, बेसिकली आपको जैसे environment across the can not handle the flood creating by the DIRB scan, मतलब डर्ब स्कैन से आप एकदम से क्या करते हो कि आपका जो स्कैन होता है वो क्या होता है कि आपका कंटिन्यूअस में स्कैन होता ही होता होता ही जाता है, ठीक है। तो अब इसमें क्या कर सकते हो, स्पीड डिले किस तरह से वर्क कर सकता है। तो स्पीड डिले स्कैन बेसिकली क्या करता है कि आप अगर स्पीड डिले स्कैन का यूज करते हो तो आपको उस टाइम के लिए आपका स्कैन बीच में क्या करेगा, मतलब आपको रुकेगा उतने सेकंड के लिए, मिली सेकंड के लिए, देन उसके बाद स्कैन स्टार्ट करेगा, फिर रुकेगा, फिर स्कैन करेगा। मतलब क्या है कि आपका जो एक ही बार में जो स्कैन करता था, फ्लडिंग अटैक करता था, उससे क्या रहेगा, आप सिक्योर रह सकते हो। तो अब उसे किस तरह से कर सकते हैं, अब हम इसमें देखते हैं। तो अब जैसे ये आपका कमांड है डर्ब, फिर यूज कर सकते हैं hyphen Z. Hyphen Z basically आपका किसके लिए करते हैं, स्पीड सेकंड के लिए, देन हिट एंटर। अब देखिए स्पीड सेकंड के लिए आपने करा तो यहाँ पे आपको कुछ चीजें ऐड दिख रही है। अब आपको क्या दिख रहा है कि आपको 100 मिली सेकेंड का आपको क्या है बीच में रिलैक्सेशन, मतलब एक डायरेक्टरी को स्कैन करेगा देन 100 मिली सेकेंड रुकेगा, देन फिर दूसरी डायरेक्टरी को स्कैन करेगा फिर 100 मिली सेकेंड के लिए रुकेगा, फिर तीसरी डायरेक्टरी को स्कैन करेगा। तो इस तरह से क्या है आपको डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्टरी को स्कैन करने में ये 100 मिली सेकेंड बीच में क्या लेगा, टाइम इंटरवल कर लेगा। तो इस तरह से आप कर सकते हो, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि आपकी जो फायरवॉल होती है वो आपको ब्लॉक कर देते हैं फ्लडिंग अटैक की वजह से। तो आप स्पीड डिले का यूज करके क्या कर सकते हो, फायरवॉल को इजीली बाईपास कर सकते हो। ओके, अब उसके बाद हम जो बात करते हैं, अब क्या है, हम बात करते हैं नॉट रिकर्सिवली। नॉट रिकर्सिवली होता क्या है, तो डर्ब स्कैन जो हम बाय डिफॉल्ट स्कैन करते हैं, ओके, अब इसमें क्या कर सकते हैं, scan for directory recursively. Okay, for example अब इसमें किस तरह से आप रिकर्सिवली स्कैन कर सकते हो वो हम देखते हैं। ओके, अभी वेट करते हैं, बेसिकली इस स्कैन को हम स्टॉप कर देते हैं कि आपका ये टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम करेगा। ओके, अब जो हम दूसरा स्कैन करते हैं रिकर्सिवली स्कैन करते हैं। रिकर्सिवली स्कैन बेसिकली क्या था कि आपको टाइम ड्यूरेशन के लिए क्या करेगा, आपको यहाँ पे wait, recursively scan basically hyphen R.
Don't search recursively, basically आपको बाय डिफॉल्ट सर्च करेगा। हाइफन आर अभी आपका रिकर्सिवली स्कैन परफॉर्म कर रहा है। अब बेसिकली रिकर्सिवली स्कैन क्यों करा था हमने? अब क्या होता है कि बहुत बार जब आप डायरेक्टरी को सर्च करते हो तो डायरेक्टरी को सर्च करने से क्या होता है कि पहले आपकी डायरेक्टरी फाइंड आउट करता है, फिर उस डायरेक्टरी के अंदर उसे कोई भी और हिडन इंफॉर्मेशन मिलती है तो उसे भी सर्च करता है। ओके, तो हाइफन आर ऑप्शन यूज करने से नॉन रिकर्सिवली इसमें क्या हुआ कि आपकी सिर्फ ऊपर से सिर्फ डायरेक्टरी डायरेक्टरी जितनी भी थी वो सारी फाइंड आउट करके दे दिया। आपको क्या है, आपको उसके अंदर की जो सब डायरेक्टरी थी उसे फाइंड आउट नहीं करेगा। तो रिकर्सिवली मेथड इसलिए हम यूज करते हैं। तो ये क्या था आपका बेसिकली कि आप डर्प टूल को किस तरह से यूज कर सकते हो हिडन इंफॉर्मेशन निकालने के लिए। अब देखो ये हिडन इंफॉर्मेशन किस लिए इंपॉर्टेंट होती है। अब जैसे हमने डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर यूज करा, अब इन पैरामीटर का यूज करके हमने इंफॉर्मेशन निकाली। अब किस लिए यूज होती है? बहुत बार क्या होता है कि आपको ऐसी भी आ, मशीन्स ऐसे भी आपको क्या कहते हैं आईपी प्रोवाइड होते हैं जिसमें आपको कोई भी फोल्डर नहीं मिल रहा होता है। देन आप क्या कर सकते हो, ये डर्प टूल का यूज करके हिडन इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो। हिडन इंफॉर्मेशन मिलने के बाद आप क्या कर सकते हो, ब्राउजर पे जाके डिफरेंट डिफरेंट पेज को ओपन कर सकते हो। तो क्या पता आपको लॉगिन पेज या फिर एडमिन का भी पेज मिल सकता है, जिससे क्या है कि आप एक्सेस गेन कर सकते हो। तो इसलिए हम क्या कर सकते हैं, डर्प टूल का यूज करते हैं कि हम हिडन इंफॉर्मेशन निकाल सकें। ओके, तो डर्प टूल बेसिकली आपको क्या करता है, हिडन इंफॉर्मेशन निकालने के लिए यूज करा जाता है।